मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे Acetazolamide tablet के बारे में, जिसका पॉपुलर ब्रांड है Diamox. जानेंगे डिटेल्ड में इसके यूजेस क्या है, क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकती है, डोज यानी कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, किन-किन व्यक्तियों को यह टैबलेट नहीं दी जाती है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। Acetazolamide एक diuretic क्लास की दवा है जो carbonic anhydrase inhibitor होता है। carbonic anhydrase एक एंजाइम है जिसे यह टैबलेट बनने से रोकता है। इस टैबलेट के स्ट्रेंथ की बात करें तो यह 125 मिलीग्राम, 250 मिलीग्राम और 500 मिलीग्राम के अलग-अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा यह 250 मिलीग्राम स्ट्रेंथ का यूज़ किया जाता है। अब जान लेते हैं इस Diamox tablet के यूज़ के बारे में। तो यह मुख्यतः glaucoma बीमारी के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। glaucoma आंखों की बीमारी है जिसमें आंखों के नर्व डैमेज हो जाते हैं, जिससे देखने में समस्या होती है। एडिमा, जिसमें आंखों के नीचे सूजन या बॉडी में सूजन हो जाती है, ये सूजन दवाइयों के दुष्प्रभाव या हार्ट संबंधित प्रॉब्लम के कारण हो तो इसमें Acetazolamide tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है। Intracranial pressure, जिसमें हमारे ब्रेन पर अत्यधिक प्रेशर होने लगता है, या तो चोट लगने के कारण या अन्य कारण से, तो इस Acetazolamide tablet का यूज किया जाता है। epilepsy यानी मिर्गी में भी इस टैबलेट का यूज किया जाता है। अब Acetazolamide tablet के साइड इफेक्ट की बात करें तो इसमें डायरिया, डिप्रेशन, फैटिग यानी थकान हो सकता है। इसके अलावे यूरिया का प्रोडक्शन अधिक हो सकता है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो सकता है। ये या इसके अलावे भी कोई साइड इफेक्ट दिखे तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। अब जान लेते हैं इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन, मतलब किन किन व्यक्तियों को यह टैबलेट नहीं लेना चाहिए। तो वैसे व्यक्ति जिनके बॉडी में पोटेशियम या सोडियम की कमी हो, या किसी व्यक्ति को किडनी डिजीज़ हो, लीवर डिजीज़ हो, तो इस टैबलेट को नहीं लेनी चाहिए। अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में कि इसे कितनी मात्रा में दी जाती है। तो इसका डोज 250 मिलीग्राम से लेकर 1000 मिलीग्राम तक प्रतिदिन पेशेंट के नीड के अनुसार दी जाती है। ये थी जानकारी Diamox tablet के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।